बाहिन को आप खोलिए युसाया की किताब पर युसाया नावबाद चटी आपसे मैं पढ़ रहा हूँ इसलिए हमारे लिए एक लड़ का द्वन्दत हुआ और हमको एक बेटा वक्षा गया और संत्नत उसके कंदे पर होगी और उसका नाम अजीब मशीर खुदाई कादर अब्दियत का बाद स्लामती का शहजदा होगा उसकी संत्नत की के अकबाल और स्लामती की कुछ इंतहा ना होगी वो दौत के तख्ट और उसकी मुमलकित पर आज से अबद तक हुकम रान रहेगा और अदालत और स्लाकर से उसे क्याम बखशेगा रब फार्ज की गिरी ये करेगी सब कहें आमेन खुदम खुदा के कलाम का पड़ा और सुना जाना हम सबो के लिए वाई से बर्धत वो खुदम आप शब को नहाए अपनी सलामती और बर्धत में लखे और मेर बानी सब इसनी प्रखें हम खुदा के कलाम पर द्वालों करते हैं वाई मुकदस जिन्दा खुदा का जिन्दा अलहाम है और ये खुदा का इरहाम याई खुदा का वर्मान और खुदा के मूँ की बाते जो आसमानी हैं और आसमानी जराएं के वसीला से हम तक पहुंची हैं इन के लिए हम शुकर बुजारी करते हैं और इन 66 कताबों में जो के वाई मुकदस एक 66 कताबों का मचमुआ है इसमें ये साया का साहिफा जो है ये साया की कताब जो है इसमें ये सुमसिती बाबद उसकी बदाइश की बाबद उसके मचमुख होने, मचमें, जी उचने और ये सुमसिती की जिन्दगी और उसके मौच्जाना किस तरह से वो इस्तामाल होगा बहुत सी बादें हमें नज़त आती हैं आज हम ये साया की सहीफे ही को अपने साम पे खोड़े हुए ये साया की सहीफे में से उसके नाम बाब की चटी आयट से हमने सीखना शुरू किया है कि तुमारे लिए एक लड़का तुल्द होगा तुमारे लिए लड़का तुल्द होगा तुम्हे एक बेटा बक्षा जाएगा जिसके बाद यहुना रसूल बोड़ा जबदस दस हम सब के सामने रखते हैं और यहुना रसूल की अजील की यह आयट जो है बच्चों बड़ों को याद होती है संड़ी स्कूल में भी टीचर्स जो है वो इस आयट को बच्चों के सामने रखती है कि कुदा ने जहान से ऐसी महबत की उसमें अपना अकलोता बेटा बख्च दिया बेटा जो हमें दिया गया है यह सुमसी जो हम सब के लिए दिया गया है यह कोई किसी की मेनत या उसकी रियासत उसकी कोशिश के सबब से नहीं बनके यह एक बख्चिश है इनसान की जिन्दगी में उसके लिए एक नहायत ही बड़ी बरकत है जो कुदा की दरफ से जब के इनसान की सिर्व काबन नहीं था इस लाइक नहीं था कि वो इस बड़कत को इस रहमत को इस वश्फ़को पेसन कर सके लेकर उसने अपनी महबत में अपने प्यार में नहीं के लिए अपने पेड़ी को दे दिया ये उनके लिए बख्षिस है ये उनके लिए बड़ी बड़कता निशान भै और फिर अगले शबेंच जब हम जाते हैं तो निखा के उसका जो बेटा बक्श जानता है जो बेटा दिया जानता है उसका तुमारे लिए एक जबर दिस निशान है कि वो एक अजीब मशीर होगा अजीब मशीर ऐसा मशीर ऐसी मशुरत देने वाला ऐसे मशुरे दूसरों के शामने रखने वाला जो बिल्कुल अजीब लगेगा जो शुरू से जो जिस तरह से हम तालीम पा रहे हैं जिस तरह से हम सुन रहे हैं उससे कुछ मुख्लिफ बनके बहुत ही मुख्लिफ अजीब मशुरत उसकी तरह से तुम्हें मिलेगी और जब हम इस अजीब मशीर की जिन्दगी पर गौर करते हैं जो बेटा बक्षा गया है उसकी जिन्दगी पर गौर करते हैं तो उसकी बनाईश अजीब है पहली बात उसका दुनिया में आना ही अजीब है दुनिया में आदम और हवा के बात जो कोई पैदा हुआ वो आदम और हवा के मलाव से पैदा हुआ लेकर इसकी बदाईश इन्सानों के मलाव से हर्गस नहीं है इसकी बदाईश अजीब है और इसकी बदाईश इस गदर जबर्दस और अलहावी है कि वो खुदा के कलाम से मजस्टन हुआ है पैदा हुआ है उसने खुदा के कलाम की कुद्रश से मकद्सा मर्यन ने खुदा की रहमत को हासल किया है पहले बाद उसकी पदाईश अजीब है पिर जब हम उसकी जिन्दगी पर गौर्द करते हैं जब यह लड़का जो दवल्द हुआ है जब भक्षा गया है जब वो का दुखामत में भरना शुरू करता है तो वो ऐसी ऐसी मशुरत ऐसे ऐसे जब दस्त जो है नहसर लोगों के सामने रखता है जो अकल को धंड कर देते हैं जो मानने के लिए जो है लोग त्याद नहीं होते कहते हैं कि यह कैसे एक जब दस बात मैं आपके सामने इस मशीद की रखना चाहता हूँ इसने कहा कि जो तुमें लानत दे लानत के बदले में उसे उसे पर्क्र देगा जब के यही सिखाया गया कि इंड का जवाब बद्धर देगा और यह एक सवर्दस्ट मशीर है कहते हैं कि अगर तेरे कोई एक तमाचा मारे तो उसकी तरफ दूसरा भी फिर देगा क्या इस तरह का मशीर कभी किसे ने दिया है ऐसा मशीर कोई उसरा है या आज तक कोई ऐसा मशीर मशराया है जो कहते है कि अगर कुछ एना कुर्टा लेना चाहे तो उसे चोगा भी दे लेना क्या कोई ऐसा मशीर मशराया है दुनिया में जो कहते है गाली के बदले गाली ना देना कोई ऐसा मशीर दुनिया में बदल आया है कि उसे तमाम लोग जो है दुख दे रहे हैं और वो कहते है एबाब इनको माफ करते हैं ये एक सबदस्ट मशीर जिसकी बात बत यिसाया फरमाते हैं कि वो अजीव मशीर होगा और उसकी मश्रुक की जब हम बात कर रहे हैं तो उसके फैसले हमारे लिए नहाइद अरसे हैं और ये वो बाते हैं जो लोगों से या तालीमां से दूसरे नर्वियों की तालीम से भी हट कर नदर आती हैं ताके इनसान की जिन्दगी में से खुदी खतम हो जाएं उनकी जिन्दगी में से तकपर खतम हो और वो गुदा के साथ खचे तरीके से जुड़े रहें और खुदार से अगर किसी शक्ष ने मलाप करना है तो मुषी की तालीमां जो अजीब हैं उनको अब भी सिन्दगी में लेना नहाएं जरूरी है आके बढ़ते हैं उसका नाम अजीब मशीर अगला क्या है कुदाए खादर ग्लोप से बोला करें क्या कुदाए खादर वो नाफ़क अजीब मशीर है बंकि नभी ये फरमाते है कि वो कुदाए खादर है फेलिपियों के कतले बारुश्य सूर कहते हैं अगर थे वो खुदा की सुरुप पर था खुदा के इप्तिहार को रखता था लेकर उसने अपने आपको बश्ट कर दिया यहोना की इंजील को आप पड़ी तो बता चलता है कि इतना में कलाम था कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था और इसकी बाद में लिखा है कि सब चीज़े उसी के वरसीला से पैदा हुई और जब हम खुदा कादब की बात कर रहे हैं और जब ये सुम्शी जमीनी खित्मत के दर्रां लोगों के दर्रियां कुदा की बादशाही की बात दिखरते कई लोगों ने ये कहा कि ये काम तो सिर्फ कुदा कर सकता है ये कैसे कर रहा है ये क्यूं कर रहा है और ये कैसे मुमकन है क्योंकि गुना माफ करना सिर्फ कुदा का काम है और ये सुखी ने बार बार बहुत से लोगों से ये कराम किया जा तेरे गुनाम माफ़ हुए फिर एक बहुत बड़ी बात जिन्दगी में जला बच्छन, बहाली बच्छन, ये सिर्फ कुदा का काम है और फिर देखा जाता है कि वह लाजर की कबर पर खड़ा होता है और कहता है लाजर निकला और लाजर कफर समेश बाहर निकलाता है और इस बात को हमें समझने की जरूरत है कि ये खुदा गादत है और तुदा की कुद्रत इसकी जिन्दगी में है फिर नाइम की बेवा इसके बारे में हिस्ट्री ये बताती है कि नाइम की बेवा जो है उसका बेटा जवान बेटा जो है वो मर गया है उसका जनाज़ा जा रहा है हिस्ट्री ये बताती है कि वो रोमी सबाही था और रोमी सवाही रोमी हकूमत गौर्विक जो है बादशाह जो है वो अपने सवाही को जब दफर करते थे तो उसे पहले पी जर्ब करते थे और पी जर्ब करने के लिए उसे वाफूस करने के लिए वो ये काम करते थे कि उसका अब्डामन जो है वो खोलते और उसके अबडामन में से सारी जीने में बाद लेते थी मेंसाह के दोर पड़ ना उसके बढ़न में दिल चोड़ते थे ना उसका निवर होता था ना उसकी किट्नी के उसमें होती थी बलके आनते भी ने होती इसको खाली करते थे ताकि वो जिर्दा देर तक महफूस रह सके और ये नाइम की बेवा जो पैर ये जनाजे के साथ ये सुमुशी को नजर आती है ये सुमुशी को उस पर तर्स आता है और वो कहते हैं जनाजे को रोको और उस नौजवान को कहते हैं उट और उट बैठता है जिसके बदल में अब सिस्टम भी बागी नहीं के जिसके सबकते उटे तो ये तुझाए कादव है ये कुछी गुश्रस हमें नजर आती है कि बेश्च कुछ हो या ना हो उसमें जिन्दगी का दम भूंकना उसी का काम है और उसी के जोर से उसी की गुद्रत से ये सब कुछ मुमकन होता है और इसलिए मुश्री ही ये सुमसी को कुदा कादर के तोर पर जानते मांते और उसे कबूल करते है अगला जो है आपने वे बाइबन को लिए है कदा कादर अजद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् ये सुमसी की बाप वाईवर ये बताती है नभुवत ये है कि वो अब्दियत का बाप है और इसके लिए जबदस रसूल फरमाते है कि ये सुमसी कल आज और अब तर ये साथ है और ये सुमसी मुकास फुटी कताब में वाजसे टॉट पर कहते हैं मैं मर गया था और अब तर सुमा हूँ ये सुमसी की मावथ पिर ये बता की बाप की पहरी आएट जो है इत्दा में कलाम था और कलाम खुटा के साथ था यानि वो इत्दा से है शुरू से है कि ना तो उसका शुरू है और ना कोई आखर है वो इत्दा और इंतहा है ना उसका शुरू है और ना उसका कोई आखर है वो अबदियत का बाप है और अगला शुरू है वो सरामती का शैसारा है हालेलिया सलामती उसी के नाम से सलामती उसी के धम से सलामती उसी के फज़त से और सलामती उसी के वर्षीदा से है अनजीर को आख पड़े यसी का ये फरमान आपको बार बार मज़र आएगा तमारी सलामती उओ और फिर यसी के ने कहा मैं जाता हूँ और अपना इतमना ये आपनी सलामती दुमें देता हूँ सलामती की बात जब हम करते हैं तो खुदा का कलाम हमें बार बार सिखाता है कि यसी मुष्य हमारी सलामती है बनकि सलामती की जब हम बात करते हैं तो यसी मुष्य की पदाइश के मौका पर जब फरिष्टे पेगाम्रे कराते हैं तो बड़ा जबर्दस्त वो गीत करते हैं आल में बाला पर खुदा की तमजीर और जमीन पर उन आद्मियों से जिन से वो राजी है सुरा और सलामती ये सलामती हमें खुदा की हजुरी से ये सु मुशी के वसीला से मिलती है आज भी जब हम सलामती की बात करते हैं तो हर शक्ष कहता है मुशी सलामती और सुला की बात करने वाले रोक है आज भी पूरी दुनिया में मुशीयत को अमन और शांती का मजब चाना राता है आज भी दुनिया में लोग मुशीयों को सलामती का निशान समझते हैं और यहां हमें सलामती मिलती है क्योंके हमारा खुदा में सलामती का निशान है वो सुला का सलामती का दर्श हमारी जिन्दगी में रखता है जबूरत यह है कि उस अजीब मशीर की उन मश्वरत की बहतों को उन तमाम मश्वरत को अपनी जिन्दगी में लें माफी की ताली इस से भड़ कर कभी भी कहीं भी आपको नजब नहीं आएगी अगर कोई मशीर का मानने वाला है तो मैं ये कहुँगा कि वो माफी को अपनी जिन्दगी में रखे वो उस अजीब मशीर की बातों को अपनी जिन्दगी में ले बदला लेने वाला हमारा खुदा है बदला लेने की कोशश ना करे जरूरत है उस खुदा कादर को इमान से आपनी जिन्दगी में मौका दे और उसकी हर्जूरी में उसके साथ साथ चलते हुए खुदा के पात नाम को चना दे जरूरत ये है कि उस खुदा कादूश को आपनी जिन्दगी में मौका दे आजब के हम जब ऐसे मौका पर हैं कि इस साल के आखरी अद्वार में मर्यूत है तो मैं ये कहूंगा इस मौका पर अपने जीमन खुदा मुद्ध को दे अपनी जिद्धियां खुदा मुद्ध को दे और इस सुल्ह और सलामती के शहजादे को आपनी जिद्धिने पूरे दौर से लेजुगे यहीं आप सलामती के शहजादे को आपनी जिद्धिय मिलेंगे आपकी शालामती होगी आपकी बहाली होगी आपकी बेठी होगी आएं हम अपने सर खुदाने के बजुरी में चिदाएं